नमस्कार, School Vidyarthi चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत। मेरा नाम है Sonali Jadhav. School Vidyarthi ये चैनल खास करके स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स और उनके पेरेंट्स के लिए बनाया गया है ताकि उनको पढ़ने में थोड़ी हेल्प हो जाए। आज हम देखने वाले हैं स्टैंडर्ड है टेंथ, सब्जेक्ट है hindi lokvani, मतलब जिन बच्चों का हाफ हिंदी है, फिफ्टी मार्क्स का जिनका हिंदी है, उनकी ये अलग किताब होती है हिंदी की, तो उस किताब के बारे में आज हम पढ़ेंगे। बोर्ड है महाराष्ट्र और ईयर है ट्वेंटी ट्वेंटी। जिनका पूरा हिंदी है ये उनके लिए वीडियो नहीं है, तो आप इस वीडियो को मत देखिए, ठीक है। सो जो लोकवाणी, hindi lokvani मतलब फिफ्टी, फिफ्टी मार्क्स का हिंदी, फिफ्टी मार्क्स का संस्कृत या फिर फिफ्टी मार्क्स का उर्दू जिनका है, तो ये इनकी किताब है। तो उनका सिक्स नंबर की जो पोयम है वो है Aisa bhi hota hai, और ये पठनार्थ है। पठनार्थ मतलब ये पोयम है पर रैपिड रीडिंग के लिए। पठनार्थ का मतलब होता है रैपिड रीडिंग, और ये पोयम है उनके, ठीक है। Aisa bhi hota hai, इसके कवि कौन है? तो अभिषेक जैन जी इनके कवि है। परिचय देखते हैं। आपको यहाँ पे पिक्चर थोड़ा ब्लर दिखाई दे रहा होगा, तो आप कृपया करके आपके जो किताब है टेक्स्ट बुक वो खोलिए और ये वीडियो चालू रखिए ताकि आपको क्लियर इमेज आपके टेक्स्ट बुक में दिखाई दे। अभिषेक जैन जी ने कविता, कहानी, निबंध आदि विविध विधाओं, विधाओं मतलब प्रकार, विधाओं में लेखन किया है, मतलब बहुत अलग-अलग प्रकार के इनके लेखन हैं। अनुभवों पर आधारित आपकी रचनाएँ विविध पत्र पत्रिकाओं में नियमित छपती रहती है। मतलब इनके बहुत आर्टिकल और डेली जो एक्सपीरियंस होते हैं उन पे बहुत सारे आर्टिकल्स इनके छपते रहते हैं। पत्र पत्रिकाओं मतलब आर्टिकल्स, मैगजीन्स ऐसे। इस पद्य के संबंधी जानेंगे थोड़ा। तो इस पद्य को क्या बोलते हैं? हाइकू। मूलतः जापान की लोकप्रिय विधा है। मतलब ये जो पोयम का प्रकार है, ये कविता का जो प्रकार है वो एक्चुअली जापान का है, ये इंडिया का नहीं है, और इसको हाइकू बोला जाता है। और ये जो हाइकू होता है वो विश्व की सबसे छोटी कविता मानी जाती है। पाँचवें दशक में हिंदी साहित्य, मतलब इंडियन जो लोग हैं, हिंदी साहित्य, भारतीय लोगों ने पाँचवें शतक में ये हाइकू को हिंदी में, अ, हिंदी साहित्य में क्या किया है, स्वीकार किया है। तब से हम लोग हिंदी में भी अभी हाइकू करने लगे हैं, मतलब इस प्रकार की कविता करने लगे हैं। हाइकू का, अ, एक, अ, ढांचा होता है कि उसमें पहले लाइन में पाँच, अ, मतलब पाँच अक्षर होते हैं, और दूसरे में सात, और फिर तीसरे में फिर से पाँच, ऐसे टोटल सत्रह वर्णों का एक स्टांजा होता है और उसको हाइकू बोला जाता है।
अभी जो हमारी जो पोयम है, ऐसा भी होता है, उसमें क्या है, प्रस्तुत विभिन्न हाइकुओं के माध्यम से कवि ने गरीबी, थकान, वृक्षों के कटने के दुष्परिणाम, अनावश्यक अहम, वृद्धाश्रम के दर्द, संस्कारों के अभाव आदि विविध विषयों पर प्रकाश डाला है। मतलब इस पोयम में मतलब ऐसा भी होता है, मतलब एक ही पोयम मतलब एक ही चीज़ को पूरे पोयम में नहीं बताया है, तो अलग-अलग विषय पे अलग-अलग स्टांजा है, ठीक है। कहाँ पे आपको गरीबी दिखाई देगी, कहाँ पे थकान, वृक्षों के काटने से होने वाले दुष्परिणाम, अहम, अहम मतलब जो बहुत ही हमें प्राउड होता है, गर्व होता है उसके बारे में, वृद्धाश्रम के दर्द के बारे में, संस्कारों का अभाव जो होता है उसके बारे में, ये अलग-अलग स्टांजा है। शुरुआत करते हैं हम पोयम को। गरजे मेघ सहम कर कांपी कच्ची दीवार। इस स्टांजा में आपको गरीब लोग और अमीर लोगों के बारे में बताया है। यहाँ पे जो गरजे मेघ, मेघ मतलब बादल, गरजने वाले बादल को एक रिच आदमी को बताया है, मतलब जो अमीर है उसको, उसकी तुलना किया है गरजने वाले बादलों के साथ। और कच्ची दीवार यानी कि इंडिकेट किया है कि गरीब आदमी, ठीक है। जब भी कोई अमीर आदमी गरीब आदमी पर चिल्लाता है बिना वजह से या फिर रौब दिखाता है तो वो कैसे सहम जाता है, वो शिवरिंग होता है। शिवरिंग मतलब आपको पता है कि डर जाता है अचानक से। तो वैसे ही यहाँ पे इंडिकेट किया है कि जैसे जब बादल गरजते हैं तो सहम कर कांपती है कच्ची दीवारें। मतलब देखिए जो स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग जो होती है दीवार, वो कभी कितना भी तूफान आए, कुछ भी हो जाए, उनको कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। पर जो कच्ची दीवारें होती है वो टूट जाती है ज़्यादा बारिश या फिर भूकंप तूफान आता है तो। तो इस स्टांजा में हमारे जो कवि है अभिषेक जैन जी, वो हमें यही बात बता रहे हैं कि यही चीज़ अमीर और गरीब के बीच होती है। अमीर लोग जब बुरी तरह से गरीब लोगों को डांटते हैं, चिल्लाते हैं, रौब जताते हैं, तो वो भी सहम जाते हैं कच्ची दीवारों के जैसे। ओके, मतलब यहाँ पे एक्चुअल मीनिंग और हिडन मीनिंग, ऐसे दो मीनिंग आपको ध्यान में रखने हैं। आगे है, रवि चढ़ाए निर्मल किरणों से धरा को अर्घ्य।
ओके, रवि का मतलब होता है सूरज। सूरज के बहुत सारे नाम हैं, आदित्य, ओके, अरविंद, वैसे ही रवि भी सूर्य को बोला जाता है। धरा, धरा मतलब पृथ्वी। देखिए, हाँ, सूर्य और पृथ्वी का एक अटूट नाता होता है। सूरज की किरणें हमेशा पृथ्वी पर आती है, ठीक है, और अर्घ्य देती है। अर्घ्य यानी कि क्या, आपको पता है, कुछ लोग सुबह सुबह क्या करते हैं, कलश में पानी लेके सूर्य भगवान को चढ़ाते हैं, तो उस चीज़ को बोलते हैं, उस विधि को बोलते हैं अर्घ्य देना। ओके, मतलब किसी को अर्पण करना। तो यहाँ पे कवि ऐसा ही बोल रहा है कि सूरज की किरणें जब सुबह सुबह पृथ्वी पर आ जाती है तो मानो ऐसा लगता है कि सूरज पृथ्वी को किरणों के रूप से क्या दे रहा है, अर्घ्य दे रहा है। ओके, ऐसा यहाँ पे अभिषेक जैन मतलब हमारे जो कवि है उनका यहाँ पे मीनिंग है। ओके, और जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे बताया था कि ये जो हाइकू होता है वो ये फॉर्मूला करता है five seven five is equal to seventy, तो वो भी मैं आपको बताती हूँ यहाँ पे। ये देखिए पहले लाइन में कितने काउंट कीजिए आप वर्ण, one two three four five. Second में देखिए one two three four five six seven, one two three four five five, total कितने हो गए सत्रह। और ये सभी को अप्लाई, इसमें भी वही होगा, नीचे भी जितने भी आपके स्टांजा है वही होगा। तो इस प्रकार के स्पेशल को हम लोग हाइकू बोलते हैं। अभी आप ऐसे मत बोलिए कि यहाँ पे च च डबल है, नहीं, वो जोड़ाक्षर हो गया मतलब वो अभी एक ही है, ठीक है। अभी आगे जाएंगे नेक्स्ट। आके पसरी थकी हारी किरण धरा की गोद। यहाँ फिर से सूरज और पृथ्वी का एग्जाम्पल दिया है कवि ने कि देखिए सूरज जो होता है उसकी जो किरणें होती है वो पृथ्वी पर जब आती है तो बहुत दूर से आती है, मतलब बहुत वो ट्रैवल करती है तब जाके वो कहाँ पे आती है, पृथ्वी पे आ जाती है। तो ऐसा बोला गया है कि पृथ्वी पर जब किरणें आती है तो वो थक जाते इतना जर्नी करके, और वो धरा की गोद में जैसे कि आराम करती है। बच्चा कैसे खेल के आता है और थक कर माँ की गोद में सो जाता है, वैसे ही सूरज की किरणें जो होती है वो बहुत लंबी दूरी तय करके कहाँ पे आते हैं, पृथ्वी पर आते हैं। और धरा की, धरा यानी कि क्या मैंने बोला आपको, पृथ्वी की, तो पृथ्वी के गोद में वो थकी हारी किरणें आपके पसरी, पसरी मतलब क्या, सो जाते हैं, फैल कर सो जाते हैं। मतलब आपको पता चला होगा कि इन दोनों स्टांजा में, मतलब ये ऊपर वाला और ये, इसमें पृथ्वी और धरती, सॉरी पृथ्वी और सूर्य के बारे में ही बोला गया है, और पहले में अमीर आदमी और गरीब आदमी के बारे में बोला गया है।
नेक्स्ट है, फिर से ये गरीब लोगों का और अमीर लोगों का ही एक स्टांजा है। खुली आँखों ने जीवन भर देखे बंद सपने। देखिए, गरीब लोग जो होते हैं वो बहुत बड़े बड़े मतलब बहुत मतलब सपने देखते हैं बड़े बड़े, यानी कि मेरे साथ अच्छा हो जाए, मैं भी एक टाइम एक दौर के बाद में अमीर हो जाऊँ, ऐसे सपने देखते हैं। पर उनका जीवन इतना कष्टमय होता है कि वो आराम से सो के नींद लेके सपने देख नहीं सकते। ठीक है, उनको खुली आँखों से वो सपने देखने पड़ते हैं। क्यों? क्योंकि उनको हमेशा काम करना रहता होता है, तो वो सोए कहाँ और सोने के बाद में सपने देखे कहाँ। ठीक है, तो उनको हमेशा खुली आँखों से जीवन भर सपने देखने होते हैं। और खुली आँखों ने जीवन भर देखे बंद सपने, बंद सपने मतलब वो सपने उनके कभी पूरे नहीं होते, क्योंकि उनकी परिस्थितियाँ इतनी कठिन होती है कि उनके बहुत, देखिए बहुत, आप यहाँ पे बोलेंगे कि नहीं ऐसा नहीं है, हमें पॉजिटिव सोचना है और अगर हम लोग ठान लेंगे तो वो चीज़ होती है, हम भी गरीब से अमीर होते हैं, वो ठीक है सब कॉन्सेप्ट, पर ये सभी को अप्लाई नहीं होता। बहुत लोग होते हैं वो वहाँ के वहाँ ही ठहर जाते हैं। मतलब आप सोचोगे तो सौ में से दो ही लोग इतने पावरफुल होते हैं, उनका माइंड इतना पावरफुल होता है कि उस दौर से वो निकल के आगे पहुँचते हैं, उतना हार्डवर्क करते हैं, स्मार्ट वर्क वो करते हैं। पर बाकी 98 लोगों को, लोग तो वहाँ पे ही रह जाते हैं। वो थोड़े टाइम के लिए जोश में होते हैं, फिर फिर से उनको उनके तरीके से ही जीना अच्छा लगता है, जाने दो, एक दिन का चल रहा है ना तो चलने दो, ऐसे हो जाता है। तो वो इस वो मतलब इस स्टांजा में कवि ने उन लोगों के बारे में बोला है कि ये जो लोग होते हैं, गरीब लोग होते हैं, वो खुली आँखों से वो मतलब सपने मतलब देखते तो है, पर वो सपने उनके कभी पूरे नहीं हो जाते और उनके लिए सपने सपने ही रह जाते हैं। ठीक है, कभी-कभी उनको जो अमीर लोग होते हैं वो अपना मतलब पूरा करने के लिए उनको बोलते हैं, हाँ तुम मेरे यहाँ पे काम कर ले, मैं तुम्हें सैलरी दूँगा और अच्छी, और कभी-कभी उनको सैलरी भी नहीं देते या फिर झूठ मूठ का वादा करके मैं तुम्हारी मदद कर दूँगा और मदद नहीं करते। तो यहाँ पे क्या होता है, गरीब लोग सपने देख लेते हैं कि हाँ ठीक है ऐसा होगा, वो मुझे मदद करेगा, पर जब सामने वाला उनको मदद नहीं करता तो उनके वो सपने सपने ही रह जाते हैं। ठीक है, ऐसा डीप थॉट यहाँ पे इस लाइन के पीछे है कि खुली आँखों ने जीवन भर देखे बंद सपने। मतलब यहाँ पे ये वही है कि जो आदमी है वो पॉजिटिव वे से देखना चाहता है, पर आखिर में कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ होता ही नहीं है। ठीक है, पर फिर भी हमें ट्राई ज़रूर करना चाहिए। मैं आपको यहाँ पे एक बात बोलती हूँ वो। नेक्स्ट है, कटते तरु उजाड़ा उजड़ा आशियाना रोए पखेरु। तरु का मतलब होता है पेड़, ट्रीज, पखेरु का मतलब होता है पक्षी, आशियाना मतलब उनका घोंसला। हाँ तो यहाँ पे है पेड़ों के बारे में, वृक्ष तोड़ के बारे में ये स्टांजा है कि जब भी वृक्ष, तरु मतलब वृक्ष जब काटे जाते हैं तो किनका आशियाना खराब हो जाता है? आशियाना मतलब हमारा घर। तो पेड़ों पे किसके घर होते हैं? पक्षियों के घोंसले होते हैं। तो पक्षियों के घोंसले पेड़ कटने की वजह से टूट जाते हैं, बिखर जाते हैं और उसके वजह से पखेरु मतलब पक्षियों को भी रोना आता है, उनको भी दर्द महसूस होता है। क्योंकि ऐसा नहीं है ना, हमारे जैसा कि म्यूनसिपैलिटी वाले आते हैं, बोलते हैं, नहीं नहीं, बिल्डिंग तोड़नी है, रूम खाली कीजिए। ऐसे नहीं होता। जब भी कोई कॉन्ट्रैक्टर जाता है पेड़ काटने के लिए तो वो ऐसे बर्ड्स को नहीं बोलेगा ना, नहीं नहीं, आपके आप घोंसले हटा लो, अगर चूज़े हैं, अंडे हैं तो निकाल दो, हमें पेड़ काटना है। नहीं है। आपको उस, इस चीज़ को आप तब भी महसूस करोगे जब आप आपके खुद के सामने अगर एक पेड़ को कट करते हुए देखोगे तो आपको महसूस होता है, वो आपको दिखता है कि कितने घोंसले हैं जो बर्बाद हो चुके हैं, कितने अंडे फूट चुके हैं, कितने पक्षी इधर उधर, उनको बोलना नहीं आता, पर उनका जो शोर होता है उस टाइम पे, उनका फड़फड़ाना होता है, वो हमें महसूस होता है और वो बहुत बुरा लगता है। तो ये यहाँ पे कवि ने बोला है कि ये मत करो। वृक्ष मतलब जैसे हमारा घर हमारे लिए इम्पोर्टेंट है, वैसा पक्षियों के लिए भी उनका घर उतना ही इम्पोर्टेंट है और वो समझो आप। ओके, नेक्स्ट, बच्चे पतंग माँ बाप थामे डोर छूते गगन। यहाँ पे बच्चे के बारे में और पेरेंट्स के बारे में बोला है कि बच्चे ना पतंग के जैसे होते हैं, वो हमेशा आकाश में उड़ना चाहते हैं, न्यू चीज़ एक्सप्लोर करना चाहते हैं, खुद को प्रूफ करना चाहते हैं वो, ठीक है, प्रूव करना चाहते हैं। और माँ बाप कैसे होते हैं, पतंग से जो डोर होती है उसके जैसे होते हैं, वो बच्चों को थाम के रखते हैं ताकि मेरा बच्चा कभी खो ना जाए इस दुनिया में, ठीक है, क्योंकि दुनिया बहुत सरप्राइजिंगली होती है, मतलब आपके साथ कभी भी कुछ भी हो सकता है, अच्छा बुरा। तो अगर आपकी डोर आपके पेरेंट्स के हाथ में होती है तो आपको वो थाम लेते हैं जब भी कोई डिफ़िकल्टी आती है। जैसे कि पतंग, पतंग खो सकती है उड़ते उड़ते, पर अगर उसकी डोर अच्छी हो तो वो डोर उस पतंग को नीचे फिर से वापस लाती है, उसको सुधारती है और फिर से वो बच्चा या फिर पतंग आकाश में उड़ती है। तो ये कॉन्सेप्ट यहाँ पे बताया है कि अगर बच्चे पतंग है तो माँ बाप उस पतंग की डोर है और अगर डोर अच्छे हाथ में है तो पतंग हमेशा गगन छूती है। ओके, अगर डोर ही टूट जाए या फिर डोर ही इतनी मजबूत ना हो तो वो पतंग तो टूटने ही वाली है और बच्चे ऐसे ही बिखर जाते हैं जब उनके पेरेंट्स उनका अच्छे से ख्याल नहीं रखते। इसमें पतंग का दोष नहीं होता है, उसमें डोर का दोष होता है। सो, बहुत डीप थॉट्स यहाँ पे आपको दिए हैं। नेक्स्ट है, तन माटी का फिर कैसा गुमान कद काठी का। यहाँ पे भी एक टॉन्ट मारा है हमारे कवि जी ने। वो बोलते हैं कि हम इंसानों को बहुत गर्व होता है हमारे शरीर के ऊपर, ठीक है। ऐसा नहीं है सिर्फ लड़कियों को होता है कि लड़कियां खूबसूरत है तो उनको उनके शरीर पे बहुत ही प्राउड फील होता है कि मैं कितनी अच्छी दिखती हूँ, कितनी सुंदर दिखती हूँ। तो पुरुष जो होते हैं उनको भी होता है प्राउड कि मैं कितना बॉडी बिल्डर हूँ, मैं हाइटेड हूँ एंड ऑल that. मतलब हम सभी लोग जैसे हो वैसे हम सभी लोगों को अपने शरीर पे बहुत ही प्राउड महसूस होता है, हम बहुत मानते हैं। ओके, तो यहाँ पे कवि बोलते हैं कि ये जो शरीर है जिस पे आप इतना रौब चढ़ाते हो वो कितने टाइम के लिए रहने वाला है, ठीक है। वो माटी से ही बना है और माटी में ही जाके एक दिन मिलने वाला है, तो इतना रौब क्यों, ठीक है। आराम से रहो, सबके साथ घुल मिल कर रहो। ऐसे यहाँ पे कवि बोल रहे हैं कि तन हमारा जो माटी है, में माटी का है, माटी में ही मिल जाएगा, फिर हम गुमान किस बात का इतना करते हैं कद काठी का। ओके, यहाँ पे ऐसे बोला गया है। मतलब यहाँ पे ऐसे ही बोला है कि आ, हमें अहंकारी नहीं बनना है, ईगो हमें नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो आज है वो कल नहीं होगा। ये बात हमें हमेशा जाननी है। कोई भी अमीर इंसान हो जाए, ऐसा नहीं है ना कि उसके पास बहुत पैसा है तो वो हमेशा के लिए जिएगा या फिर आज जैसा है वैसा हमेशा के लिए रहेगा। नहीं, बदलाव आते हैं, सब चीज़ें बदलती है। तो कभी भी ईगोइस्ट नहीं होने का, ठीक है, अहंकार नहीं रहना चाहिए। ठीक है, मेरे पास आज है कल नहीं होगा। हमें सभी परिस्थितियों के लिए खुद के माइंड को रेडी रखना चाहिए। ओके, तभी हम लोग सर्वाइव कर सकते हैं, अच्छे से रह सकते हैं। स्टेट ऑफ माइंड और मेंटल हेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट होती है। आगे है, उड़ा पखेरु देखता रह गया ठगा सा तरु।
पखेरु मतलब फिर से पक्षी, तरु मतलब पेड़। देखिए, पेड़ जो होता है, पेड़ पे पक्षी हमेशा के लिए रह जाते हैं क्या? नहीं। उनका वो घोंसला बनाते हैं, अंडे देते हैं, फिर उनमें से पक्षी मतलब चूज़े आते हैं, फिर वो चूज़े धीरे धीरे बड़े हो जाते हैं और बड़े होने के बाद वो उड़ना चालू करते हैं और जब वो उड़ते हैं तो जो पेरेंट्स बर्ड्स होते हैं वो उस पेड़ को छोड़ के दूसरी जगह पे चले जाते हैं, क्योंकि उनके पक्षी मतलब जो चूज़े होते हैं वो बड़े हो जाते हैं, वो भी उड़ना सीख जाते हैं। तो ऐसे ही पक्षियों का आ, क्या होता है, रहन सहन होता है। तो यहाँ पे ऐसे ही बोला है कि पेड़ की शोभा पक्षियों से होती है, पर पक्षी जब उड़ जाते हैं तो पेड़ सूना हो जाता है। तो वैसे ही मतलब जैसे कि यहाँ पे हम लोग ऐसे भी देख सकते हैं इस एग्जाम्पल को कि जो हमारा शरीर है वो कब तक अच्छा लगता है? जब तक उसमें प्राण है। हमारी जान ही अगर चली गई तो आप कितने भी सुंदर हो जाओ दिखने में, कुछ फ़ायदा है क्या उस शरीर का? नहीं है। वैसे ही यहाँ पे आ, ये दिया है कि पेड़ है पर अगर पक्षी नहीं होंगे तो उसकी उतनी शोभा नहीं होती। नेक्स्ट है, डाकिया चला बांटने सुख दुख भर के झोला। डाकिया, आपको पता है डाकिया मतलब क्या होता है? पोस्टमैन। पोस्टमैन क्या करता है? चिट्ठियाँ बांटता है। तो चिट्ठियाँ कैसी होती है? कुछ सुख भरी होती है, कुछ दुख भरी होती है। तो यहाँ पे वही बोला है कि हमारी जो लाइफ है, हिडन मीनिंग इसके पीछे का है कि हमारी जो लाइफ है वो भी पोस्टमैन के जैसे होती है। कभी कभी हमारे लाइफ में वो खुशियाँ लेके आती है, कभी कभी दुख भी लेके आती है। तो हमें दोनों के लिए भी रेडी होना चाहिए। नेक्स्ट है, मैया की आई वृद्धाश्रम से चिट्ठी, कैसे हो बेटा। ये तीन लाइन आपको कितना डीप, मतलब आपके वो रोंगटे खड़े कर देती है ये तीन लाइनें। मैया की आई वृद्धाश्रम से चिट्ठी, कैसे हो बेटा, मतलब यहाँ पे आपको एक बात पता चल रही है कि ये जो माँ है उसके बेटे ने उसको वृद्धाश्रम डाला है, ठीक है, क्योंकि उसको उस मतलब उसके पास इतना टाइम नहीं है या फिर उसको अपनी माँ को संभालना ही नहीं है, तो उसने क्या किया, वृद्धाश्रम में डाला है। कोई कांटेक्ट नहीं, कुछ नहीं, सिर्फ वृद्धाश्रम वालों को हर साल के पैसे जो है वो देना, बस इतना ही। पर माँ जो होती है वो अपने बच्चे को तब भी चाहती है, ये पता होने के बावजूद भी वो चाहती है कि उसी के बच्चे ने उसको वृद्धाश्रम डाला है, पर उसका प्यार बच्चे के लिए उतना ही होता है जितना पहले था। इसके लिए बच्चे ने चिट्ठी ना भी भेजी तो भी वो खुद वृद्धाश्रम से चिट्ठी भेजती है और बच्चे को पूछती हूँ है कि कैसे हो बेटा। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ महसूस होती है कि क्या है, मतलब एक मतलब जिस माँ ने उस लड़के को बढ़ाया, एक लेवल तक पहुँचाया, वही उनको वृद्धाश्रम डाल रहा है और उनको पूछता भी नहीं है, उनसे बातें भी नहीं करता है। पर वो माँ ही है जो कौन से दिल की बनी है कि इतना होने के बावजूद भी उनका दिल इतना बड़ा होता है कि वो खुद से पूछती है कि बेटा आप कैसे हो। तो यहाँ पे माँ की जो सादगी होती है वो यहाँ पे लेखक सॉरी जो हमारे कवि है अभिषेक जैन, उन्होंने बताया है इस तीन लाइन में। ओके, नेक्स्ट है, हो गई चोरी संस्कारों की तिजोरी लुट गया मैं। सबसे बड़ी बात है कि जो इंसान है वो सबसे ज़्यादा किस वजह से पहचाना जाता है, तो उसके संस्कारों की वजह से। ठीक है, रंग रूप एक एक टाइम के बाद मैटर नहीं करता। ठीक है, आप यंग होते हो तब आपको रूप रंग बहुत मैटर करता है, पर बाद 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 में कुछ दौर चला जाने के बाद में आपके जो संस्कार होते हैं वही आपकी आइडेंटिटी होती है। संस्कार अगर अच्छे हो, आप किसी से अच्छे से व्यवहार करते हो, तभी लोग आपको मानते हैं। तो यहाँ पे लेखक, यहाँ पे जो कवि है वो वही बात बोल रहे हैं कि दुनिया इतनी चेंज हो गई है अभी, पहले के ज़माने से अभी, कि लोगों में संस्कार ही नहीं बाकी रहे। लोगों की जो संस्कार की तिजोरी है वो शायद चोरी हो गई है, इसके लिए लोगों में संस्कार ही नहीं है। जिसको जैसे बिहेव करना है वो वैसे बिहेव करता है। ठीक है, मतलब सामने वालों को क्या लग रहा है, हम लोग सही कर रहे हैं या गलत, इसकी वो आ, खुद को बैठ के सोचता ही नहीं है ये चीज़ें। ठीक है, तो लेखक जो हमारे कवि है वो भी वही बोल रहे हैं कि संस्कार की तिजोरी ही चोरी हो गई तो हम तो अभी लुट ही गए हैं, मतलब क्या बाकी है जब संस्कार ही नहीं है। ठीक है, यहाँ पे ऐसे बोला गया है, मतलब उन्होंने रियलिटी को दर्शाया है कि अभी के समाज में कैसे परिवर्तन आए हैं। मतलब हम लोग प्रोग्रेस कर रहे हैं टेक्निकली, पर हम लोग हमारे संस्कार और जो मॉरल्स है उनको कैसे भूलते जा रहे हैं और वो कितना खतरनाक है आगे के पीढ़ी के लिए, जनरेशन के लिए। ठीक है, सो इस प्रकार Aisa bhi hota hai। ये जो हमारी पोयम है जो बहुत गहरी है, एक एक स्टांजा आपको डीप थॉट में लेके चला जाता है और इसके लिए मैंने आपको बहुत टाइम दे के अच्छे से ये समझाई है। I hope आपको समझे। देखिए, कविता सिर्फ एग्ज़ाम में है और एग्ज़ाम के लिए पढ़ना है ऐसे मत पढ़िए। अगर आप उसको एंजॉय करके पढ़ सकते हो तो वो आपके माइंड में ज़्यादा बैठेगी और आप इन फ्यूचर लाइफ में भी उस चीज़ को दोहराओगे, उस चीज़ को जानोगे और जब भी आप बड़े होंगे तो ये चीज़ें आपको ना याद आएंगी कि ये हमने पढ़ा था।
तो हर चीज़ एंजॉय करके पढ़िए, क्योंकि एग्ज़ाम में तो लिखना ही है, पर अगर आप उसका आनंद लेके कोई चीज़ पढ़ते हो तो वो दुगनी खुशी आपको देती है, ठीक है? सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर नए हो तो, या फिर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकॉन को याद से क्लिक कीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन आ जाए। और अच्छा काम तो आप करेंगे ये पोएम सुनने के बाद, तो आपके जितने भी 10th स्टैंडर्ड के बच्चे हैं उनसे ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए ताकि उनको भी फ़ायदा हो जाए। सो मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपके कोई भी कमेंट होंगे, कोई भी डाउट्स होंगे तो कमेंट सेक्शन में जाइए और कमेंट कीजिए। धन्यवाद।